Hello lovely students, welcome back to aroundsatya. तो आ गया हूं मैं एक बार फिर से आप सभी के लिए लेकर के ट्वेल्थ क्लास की poem mymotheratsixtysix, जिसको लिखा है Kamala Das ने। तो आज हम बात करेंगे इस पोएम की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन और इसकी central idea. तो ये पोएम है एक माँ और उसकी बेटी के बीच का जो एक गहरा संबंध होता है वो क्या होता है, उसी को दर्शाया गया है। आइए शुरू करते हैं। Driving from my parents home to Cochin last Friday morning, यानी पिछले शुक्रवार की सुबह जो पोएटेस हैं वो अपने माता-पिता के घर से कोचीन के लिए रवाना हुई। I saw my mother beside me. I saw मैंने देखा, my mother अपनी माँ को, बिसाइड मी मेरे बगल में। मतलब कि यहाँ पे जो पोएटेस है ना वो कार के अंदर बैठी है और उस कार में उनकी माँ भी बैठी है। ड्राइविंग सीट पे पोएटेस हैं और उसकी बगल वाली सीट पे पोएटेस की माँ है। अब उनकी माँ है कैसी, डोज, उनीदी, थोड़ी सी नींद में है, ओपन माउथ, उनका मुंह खुला हुआ है, हर फेस ऐसे like that of a corpse, और उनका जो फेस है, ऐशन का मतलब क्या होता है राख, लाइक मी जैसा, दैट की ऑफ अ कॉर्प्स, कॉर्प्स का मतलब क्या होता है डेड बॉडी, मतलब उनका चेहरा बिल्कुल ऐसा है जैसे डेड बॉडी मरने के बाद डेड बॉडी का जो चेहरा है वो हो जाता है। एंड रियलाइज विथ पेन, और उन्हें एक दर्द के साथ एहसास हुआ कि she was as old as she looked, कि वह उतनी बूढ़ी थी जितनी की बूढ़ी वो दिखती थी। But soon put that thought away, लेकिन जल्दी ही मैंने उस थॉट को एक तरफ कर दिया। And looked out at young trees, और उसके बाद मैंने कार से बाहर देखना शुरू किया, यंग ट्रीज, युवा पौधे या छोटे पौधे, हरे भरे पौधे, स्प्रिंटिंग जो दौड़ रहे हैं। जब आप कार में बैठे रहते हो ना तो कार आगे बढ़ती है और लगता है पेड़ पीछे भाग रहे हैं, कार आगे पेड़ पीछे। द और क्या देखा, the merry children spilling out of their homes. The merry, ये मेरी का मतलब है खुश, चिल्ड्रन मीन्स बच्चे, spilling out of their homes उनके घर से बाहर आ रहे हैं अपने घर से। But after the airport security check, अब क्या है कि रास्ते में चलते हुए वो कहाँ पे आ जाती है, एयरपोर्ट पे आ जाती है। एयरपोर्ट सिक्योरिटी चेक होती है, मतलब कि एयरपोर्ट पे जो भी सुरक्षाकर्मी होते हैं उनकी जांच करते हैं। Standing a few hours away, security check के बाद क्या होता है, उनकी माँ वहां पे खड़ी है, थोड़ी दूर पे वो क्या करती हैं, कुछ गज पे खड़ी होकर के I looked again at her, अपनी माँ को वो फिर से एक बार फिर से देखती हैं। वान का मतलब क्या होता है, वान मीन्स होता है पीला या दुखी, पैल का मतलब होता है मुरझाया हुआ सा, एज के जैसा, a late winters moon. Late winters moon का मतलब क्या होता है कि जो सर्दियां होती है, सर्दियों के लास्ट में जो चांद होता है बहुत धुंधला होता है, मुरझाया सा होता है, बिल्कुल वैसा ही थी। मतलब कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि सिक्योर, एयरपोर्ट सिक्योरिटी चेक के बाद पोएटेस वापस मुड़ के अपनी माँ को देखती हैं तो क्या देखती है, उनका चेहरा जो बिल्कुल मुरझाया हुआ सा है, बिल्कुल दुखी सा है, बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि सर्दियों के अंतिम समय में जो चांद होता है मुरझाया सा पीला पीला सा दिखता है, बिल्कुल वैसी ही है उनकी माँ। और फिर क्या करती है आगे वो, फेल्ट एंड फेल्ट और महसूस किया that old familiar ache, that old means पुराना, फैमिलियर मीन्स परिचित, एक का मतलब होता है दर्द, माय चाइल्डहुड फियर मेरे बचपन का डर। मतलब कि उन्हें याद आता है कि जब मैं छोटी थी तो ऐसे ही जब मुझे मेरी माँ से अलग किया जाता था तो मुझे बड़ी तकलीफ होती थी। तो वही तकलीफ ये अभी महसूस कर रही कि अब अपनी माँ को छोड़ के मैं जा रही हूं कोचीन। आगे देखेंगे, बट ऑल I said, लेकिन जो कुछ भी मैंने कहा या जो सब कुछ मैंने कहा वो जो था, सी यू सून अम्मा, कि आपसे जल्दी मिलूंगी अम्मा। अम्मा का मतलब होता है माँ या माता। ऑल I did, और वो सब जो कुछ भी मैंने किया या जो कुछ भी मैंने किया, सब मैंने जो किया वो था was smile and smile and smile, और सिर्फ मैं मुस्कुराई और मुस्कुराई और मुस्कुराई। ठीक है, मतलब जब हम किसी से बिछड़ते तो वहां पे रोना नहीं चाहिए, क्योंकि लास्ट वाली जो स्मृति उसकी रोने वाली रहेगी तो सामने वाला क्या रहेगा, दुखी महसूस करेगा। तो जब किसी से बिछड़ते हैं तो उस समय स्माइल करते हैं या मुस्कुरा के उसे अलविदा कहते हैं। तो वो पोएटिस भी अपनी माँ को क्या करती हैं, सिर्फ स्माइल करती हैं और कहती हैं कि आपसे जल्दी मिलूंगी अम्मा। ये है इसकी centralidea. आइए इसकी बात करते हैं। The poem My Mother at 66 is composed by Kamala Das. My mother at 66 नामक कविता Kamala Das जी के द्वारा कंपोज किया गया है, लिखा गया है। The poem talks about the feeling of loneliness. ये जो कविता है वो बात करती है अकेलेपन के एहसास के बारे में, दैट की एज्ड पीपल, एज्ड पीपल का मतलब है उम्र दराज लोग एक्सपीरियंस महसूस करते हैं, and the feeling of guilt, और एक अपराध का एहसास होना, विच जो कि दियर चिल्ड्रेन, उनके बच्चे एक्सपीरियंस महसूस करते हैं, फॉर नॉट, ना होने के लिए, बीइंग एबल मतलब योग्य सक्षम, to be with their parents in their old age, अपने माता पिता के साथ बुढ़ापे में होना। ठीक, तो इसमें ये है, इसमें ये है कि ये लोनलीनेस के बारे में बात करते हैं कि जैसे ही, अ, माता पिता से, अ, उनके बच्चे अलग होते हैं और जो, अ, एज्ड पीपल होते हैं वो अकेले रह जाते हैं, तो इसकी एक जो फीलिंग है, एक अपराध की फीलिंग या एक अकेलेपन की फीलिंग, उसके बारे में ये कविता बात करती है। और ये जो कविता है, the poem also talks the feelings of disappointment and pain that a daughter experiences. अभी जो कविता है ऑल्सो भी टॉक्स द फीलिंग्स, एहसास के बारे में बात करती है या भावनाओं के बारे में बात करती है, या डिसअपॉइंटमेंट, निराशा एंड पेन और दर्द।
दैट की अ डॉटर यानी एक पुत्री एक्सपीरियंसेस महसूस करती है वाइल जब लीविंग हर मदर अपनी माँ को छोड़ रही है ऑल बाई हर सेल्फ उसके खुद के भरोसे एट अ ओल्ड एज उसके बुढ़ापे की उम्र में, ठीक है। और ये कविता ये भी बात करती है कि किस तरीके से एक जो बेटी है वो अपनी माँ को एक बुढ़ापे वाले एज में या एक वृद्धावस्था में उसे छोड़ करके वो कहीं और जा रही है, तो ये भी बहुत तकलीफ दायक होता है, उदासी भरा होता है, निराशाजनक होता है पोएटेस के लिए, एक बेटी के लिए, ठीक है। अगर आप एक बेटी हो जो मेरी वीडियो देख रहे हो, ठीक है, या अगर आप माँ हो, तो जब आप अपनी बेटी से अलग होते हैं या जब माँ एक अपनी बेटी से अलग होती है तो कितनी तकलीफ होती है, कितनी पीड़ा होती है, ऐसा लगता है जैसे आपसे आपकी दुनिया छीनी जा रही है, ठीक है। तो ओवरऑल ये जो पूरी की पूरी कविता है ये बात करती है मदर और डॉटर के रिलेशनशिप के बारे में, और ये भी बात करती है कि जब वो दोनों अलग होते हैं तो कितना दुख होता है उन दोनों को। तो ये थी इसकी centralidea. इसके पहले मैं आपको लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन बता चुका हूं, तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। Thanks for watching.